नमस्कार, Astro Tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। Vijayadashmi का त्यौहार मनाने के पीछे एक बड़ी पौराणिक कथा है। आपको बताते हैं कि कैसे मां दुर्गा की उत्पत्ति हुई और क्यों माता ने महिषासुर नामक भयंकर राक्षस का वध किया। तो ऐसी कथा मिलती है कि एक महिषासुर नाम का बड़ा ही जो है भयानक दैत्य था और उसने तपस्या करके जो है ऐसी सिद्धियां प्राप्त कर ली थी, ऐसे वरदान प्राप्त कर लिए थे कि वो देवताओं को पराजित कर देता था। तो महिषासुर ने देवताओं को हराया युद्ध में और उनका सारा राज पाट स्वर्ग सब छीन लिया। महिषासुर के इस कृत्य से देवता बड़े दुखी हुए और वो ब्रह्मा, विष्णु और भोलेनाथ के पास गए अपनी प्रार्थना लेकर के और कहा कि प्रभु, इस महिषासुर के आतंक से हमें मुक्ति दिलाएं। तब भगवान विष्णु, भोलेनाथ और ब्रह्मा जी ने अपनी अपनी शक्ति लगा करके एक देवी का सृजन किया, जिन्हें आप दुर्गा देवी के नाम से जानते हैं। फिर सारे अस्त्र शस्त्र मां दुर्गा को दिए और मां दुर्गा ने महिषासुर दैत्य के साथ लगातार नौ दिनों तक युद्ध किया और दसवें दिन माता ने महिषासुर नाम के राक्षस का वध किया, उनकी पूरी सेना का वध किया, यानी महिषासुर को भी मारा और उसकी पूरी सेना को भी मारा। इस कारण नवरात्रि के समापन के बाद अगले दिन दशहरे का पर्व मनाया जाता है और उसी दिन जो है दसवें दिन माँ दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन भी किया जाता है। तो ये माँ दुर्गा की जो विजय है महिषासुर नाम के राक्षस के ऊपर, उस विजय उत्सव के रूप में भी दशहरे का पर्व मनाया जाता है। तो दशहरे का पर्व बहुत महत्वपूर्ण है। दशहरे का पर्व मना करके आप अपने आगे आने वाले समय के लिए एक अच्छा संकल्प ले सकते हैं, अपने मनोबल को बढ़ा सकते हैं, हर क्षेत्र में विजय प्राप्ति के लिए मां दुर्गा की विशेष पूजा कर सकते हैं। तो आप सबको Vijayadashmi की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखते रहिए Astro Tak. नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।